Hi guys, welcome to my channel Abroad Kick. तो होप करता हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो अभी आज हम डिस्कस करते हैं कि यूके के अंदर जो भी अभी वीज़ा और immigration से रिलेटेड न्यूज़ है, तो आज हम वो डिस्कस करेंगे कि उसमें गुड न्यूज़ क्या है और बैड न्यूज़ क्या है। तो आज हम वही सब चीज़ें अभी जो इम्पोर्टेंट गवर्नमेंट की तरफ से निकल कर आई हैं, आज हम वो गवर्नमेंट के जो सिक्स प्रपोजल्स हैं जो जो immigration से रिलेटेड हैं, जो भी इंडिया से बाहर लोग हैं उनको मतलब यूके में एज अ वर्क वीज़ा या किसी भी तरीके से जो एक वीज़ा है जो वो यहाँ पर आ, आ सकते हैं, तो वो जो सिक्स प्रपोजल है आज हम वो डिस्कस करते हैं। तो जो अभी जो न्यू प्रपोजल निकल के आया, जो न्यू गवर्नमेंट फॉर्म हुई है, तो जो न्यू पीएम है उन्होंने जो अनाउंस किए हैं वो ये है कि immigration के जो रूल्स हैं वो थोड़े रिलैक्स होंगे पहले से। गवर्नमेंट की तरफ से जो है वो एक लिस्ट क्रिएट करेंगे जो शॉर्टेज ऑक्यूपेशन है यूके के अंदर। तो हर कंट्रीज़ की अपनी एक लिस्ट होती है, तो यूके भी अपने एक लिस्ट तैयार करेगा जिस जिस ऑक्यूपेशंस के अंदर यहाँ पर शॉर्टेज है, वर्कर्स नहीं है। तो ब्रेक्सिट के बाद वो जो इश्यूज यहाँ पर यूके फेस कर रहा है, तो उससे रिलेटेड वो मतलब अगेंस्ट जो भी ऑक्यूपेशन को फिल करने के लिए जल्दी से जल्दी वीज़ा प्रोसेस के लिए, तो वो सब चीज़ें अभी फर्स्ट प्रपोजल में है। जो सेकंड प्रपोजल है वो ये है कि यूके के अंदर आप मतलब एक टेम्प्रेरी, एक परमानेंट वीज़ा होता है नॉर्मल, और एक आपका टेम्प्रेरी वीज़ा होता है जो आपको जो भी यहाँ पर ऑक्यूपेशंस होते हैं, जैसे सीजनल वीज़ा हो गया, जो भी आपकी जॉब्स रिलेटेड टू फार्मिंग है, कंस्ट्रक्शन है, उनको दिया जाता है, जो यहाँ पर लॉन्ग टर्म यहाँ पर रह नहीं सकते, बट ड्यूरिंग दैट सीज़न जो चीज़ें ख़राब ना हों, क्रॉप्स ख़राब ना हों, तो उनको हैंडल करने के लिए जो अभी जो लिमिट है वो रेज़ करी जा रही है वो तरह के वीज़ा के लिए। जो थर्ड प्रपोजल है वो ये है कि जो भी नेटिव इंग्लिश रिलेटेड कंट्रीज़ नहीं है, जैसे इंडिया हो गया, बांग्लादेश हो गया, नेपाल हो गया, तो वहाँ पर हम लोगों को आईलेट्स देना पड़ता है। तो आईलेट्स अभी के लिए वो चाह रहे हैं कि वो रिलैक्स हो जाए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकें और ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है अदर कंट्रीज़ से जो इंग्लिश स्पोकन कंट्रीज़ नहीं है इमिग्रेट कर सकें यूके के अंदर वर्क से रिलेटेड काम के लिए। जो नेक्स्ट फोर्थ जो प्रपोजल है वो है कि वो जो वीज़ा की जो कॉस्ट है वो उसको लो करने के लिए, जो वीज़ा कॉस्ट जो आपकी लो लो होती है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग अप्लाई कर सकते हैं। प्रोसेसिंग टाइम अगर इम्प्रूव कर पाएँ, जैसे अभी काफ़ी सारे जो स्टूडेंट वीज़ा हैं, जो वर्क वीज़ाज़ हैं, वो बहुत ज़्यादा डिले देखने को मिल रहा है। इवन वो एक्स्ट्रा पे कर चुके हैं उसके बाद भी उनको मतलब बहुत ज़्यादा पे करना पड़ रहा है, स्टेटस नहीं सही से मिल पा रहा है उनको। तो ये सारी चीज़ें जो हैं अभी वो अभी इश्यूज़ आ रहे हैं यूके के अंदर।
ठीक है, तो वो सब चीज़ों को सॉल्व करने के लिए ये प्रपोजल है। जो नेक्स्ट फिफ्थ आपका है वो है कि जो पीआर के अंदर आपका जो यूके के अंदर थ्रेशोल्ड है सैलरी वाला, जो ट्वेंटी एट थाउजेंड पाउंड्स आपकी ईयर की सैलरी होनी चाहिए, तो वो भी वो रिमूवल के लिए अभी प्रपोज किया है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग यहाँ पर जो इमिग्रेट हुए हैं वो परमानेंट हो सकें और मतलब उनके पास जॉब है सिक्योर तभी वो यहाँ पर परमानेंट हो सकते हैं। तो वो अगर थ्रेशोल्ड रिमूव हो जाता है तो काफ़ी सारे जो बच्चे यहाँ पर पढ़ाई के लिए आ रहे हैं उनको आगे बेनिफिट होगा अगर उनको स्पॉन्सरशिप मिल जाती है यूके के अंदर। जो नेक्स्ट जो सिक्स प्रपोजल है वो ये है, जितने भी ब्रॉडबैंड इंजीनियर्स हैं यूके के मतलब बाहर से जो भी मतलब उनको वीज़ा मिलता है तो उनको ज़्यादा से ज़्यादा वीज़ा दिया जाएगा, जिसकी वजह से अभी जो न्यू पीएम है उन्होंने ये अनाउंस किया है 2025 तक यूके में पूरी फाइबर ऑप्टिक्स की वायर्स और हर घर में इंटरनेट आपके होगा जो अभी कवर्ड नहीं है, तो उनको ज़्यादा से ज़्यादा वीज़ा दिया जाएगा। तो ये ये सारी जो आपकी गुड जो न्यूज़ थी ये, लेकिन ये प्रपोज्ड है अभी गवर्नमेंट की तरफ से, अभी इस पर कोई क्लैरिटी नहीं है कि वो कब इम्प्लीमेंट होगा। तो जो नेक्स्ट अब आप हम डिस्कस करते हैं वो ये करते हैं बैड न्यूज़। तो अभी आप देख सकते हैं जो वॉर की वजह से जो पाउंड है वो काफ़ी ज़्यादा अपने लो पे चला गया है अगेंस्ट डॉलर, जिसकी वजह से आपका कॉस्ट ऑफ लिविंग जो यूके में है, जो भी स्टूडेंट्स आ रहे हैं वो बहुत कॉस्टली हो गया। जैसे आप बिजली, पानी, एनर्जी के बिल्स हो गए, या आप normal day to day life में अगर आप खाने का सामान लेते हैं वो सारा जो इम्पोर्ट होता है यहाँ पर वो कॉस्टली होता जा रहा है। आपका पेट्रोल, फ्यूल, ये सब चीज़ें जो आपकी हैं ये सब कॉस्टली होती जा रही हैं क्योंकि पाउंड जो है डॉलर के अगेंस्ट काफ़ी वीक होता जा रहा है। तो वो अर्लियर आई थिंक काफ़ी स्ट्रॉन्ग पोजीशन पे था, लेकिन अब वो लो पोजीशन पे आता जा रहा है। तो जो भी लोग यहाँ पर आ रहे हैं तो वो आप अपना प्लीज़ पहले से ही वो सब चीज़ें मतलब कर कर आना कि आपको यहाँ पर आके कोई इश्यूज़ ना हो। तो जो नेक्स्ट जो बैड न्यूज़ है वो ये है कि बैंक ऑफ जो इंग्लैंड है उन्होंने जो अभी करंट सिचुएशन है यूके में, तो जो इंटरेस्ट रेट्स हैं वो अब हाई कर सकते हैं लोन से रिलेटेड, जैसे जो भी लोन्स यहाँ पर यूज़ जो भी लेते हैं तो वो हाई करेंगे, तो उसकी वजह से मतलब चांसेस हैं कि जो कॉस्ट ऑफ लिविंग है वो थोड़ा और हाई होता जाए, ताकि लोग यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा पैसा जो बैंक से लेंड कर रहे हैं वो थोड़ा कम हो, जिसकी वजह से थोड़ी करेंसी स्ट्रांग हो। तो यही सब चीज़ है गाइज, क्योंकि ब्रेक्सिट के बाद यहाँ पर काफ़ी सारी इश्यूज़ हुए हैं यूके में, फिर कोविड आ गया है और अभी लास्ट ईयर से अभी तक काफ़ी ज़्यादा मतलब कॉस्ट ऑफ लिविंग बहुत मतलब कॉस्टली होती जा रही है।
तो ये सब चीज़ है। और जो फिर नेक्स्ट जो एक और रूल अभी निकल के आ रहा है जो वो यही है कि जो लोग यहाँ पर हैं पार्ट टाइम उनके लिए फिफ्टीन आवर्स हो जाए, जो पहले ट्वेंटी आवर्स था, जो अभी लिमिट नहीं थी उनके पास जो यहाँ पर थे पहले से, International Students के लिए नहीं, जो नॉर्मल यहाँ पर थे, तो वो भी प्रपोज़ किया जा रहा है। तो ये सब अभी प्रपोज़ल है, अभी ये सब फाइनल नहीं हुआ है। तो होप करता हूँ गाइज आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो चैनल को लाइक एंड Subscribe करना ताकि आगे और भी कोई अपडेट आए वो आपके साथ मैं डिस्कस कर सकूँ। अगर आपको कुछ और पूछना है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye, take care.